Hello students, welcome to Padho India. आज हम करेंगे क्लास फिफ्थ की SST की जो हमारी किताब है जिसका नाम हमारी दुनिया है, उसका पाठ नंबर सत्रह और पाठ का नाम है विश्व की शासन व्यवस्थाएं। बच्चों, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन दबा दें ताकि हमारे नए-नए वीडियोस के नोटिफिकेशंस आप तक सबसे पहले पहुंचते रहें। तो चलिए अब शुरू करते हैं हम आज का पाठ विश्व की शासन व्यवस्थाएं। एक दिन रौनक ने अखबार पढ़ते हुए अपने दादाजी से पूछा कि सरकार क्या होती है। दादाजी ने मुस्कुराते हुए कहा, सरकार एक ऐसी व्यवस्था है जिससे देश का शासन चलाया जाता है। तो बच्चों, इससे हमें ये पता चला कि किसी भी देश का शासन, कोई भी देश कैसे काम करता है, यह सब सरकार देखती है। सरकार ही किसी भी देश को चलाती है। पास में बैठी रौनक की बहन मान्या ने दादाजी से पूछा, क्या दुनिया के सभी देशों में एक जैसी सरकार है? दादाजी ने उत्तर दिया कि दुनिया में अलग-अलग प्रकार की सरकारें तथा शासन व्यवस्थाएं हैं। दादाजी ने बताया कि ज़रूरी नहीं है कि हर देश में एक जैसी सरकार हो। रौनक ने पुनः अपने दादाजी से प्रश्न किया कि अलग-अलग तरह की सरकारों तथा शासन व्यवस्थाओं में क्या अंतर है। तब रौनक पूछता है कि अलग-अलग तरह की सरकारों में क्या अंतर होता है। दादाजी ने उन्हें अपने पास बुलाते हुए कहा कि बैठो, मैं तुम्हें विस्तार से समझाता हूँ। तब दादाजी ने उन्हें अपने पास बुलाया और कहा कि मैं तुम्हें ये विस्तार से बताता हूँ, सब कुछ समझाता हूँ। तुमने अपनी दादा दादी से राजा रानी की कहानियाँ सुनी होंगी। पुराने समय में राजा शासन करते थे। पुराने ज़माने में तो राजा ही राज करते थे और वे अपने कुछ खास लोगों जो उनके मंत्री होते थे उनकी मदद से कानून बनाते थे। राजा के बाद उसका बेटा ही राजा बनता था। कानून बनाने में या उसे लागू करने में प्रजा की कोई भागीदारी नहीं होती थी। यानी प्रजा से ना तो पूछा जाता था कि कौन सा कानून चाहते हो और ना ही उनकी कोई राय ली जाती थी। राजा और उसके मंत्री कानून बना दिया करते थे और प्रजा को उनका पालन, उनको मानना ही पड़ता था। इसे राजतंत्र कहा जाता है। यह सुनकर मान्या ने पूछा कि क्या आज भी दुनिया में कहीं राजतंत्र है? तब दादाजी ने बताया कि हाँ, आज भी दुनिया के कुछ देशों जैसे ब्रुनेई, कतर, सऊदी अरब आदि में राजतंत्र है। बच्चों, इन देशों में आज भी राजा हैं और राजा के बाद उसका बेटा ही राजा बनता है।
हमारे देश में किस प्रकार की शासन व्यवस्था है? रौनक ने पूछा। दादाजी ने उत्तर दिया कि हमारे देश में लोकतंत्र है। दादाजी, यह लोकतंत्र क्या है? रौनक ने फिर से एक और प्रश्न पूछा। अब दादाजी बताएंगे कि लोकतंत्र का क्या अर्थ होता है। लोकतंत्र का अर्थ है लोगों का शासन, यानी लोगों का राज। यह एक ऐसी शासन व्यवस्था है जिसमें देश की जनता की किसी न किसी रूप में सरकार में भागीदारी होती है। बच्चों, लोकतंत्र में जो देश की जनता होती है वह सरकार बनाने का काम करती है। वही लोग, उसी देश के लोग सरकार को चुनते हैं। लोकतांत्रिक व्यवस्था में लोग अपने मत यानी वोट का इस्तेमाल करते हैं और अपने प्रतिनिधि, जिनको नेता कहते हैं, उन्हें ही चुनते हैं। फिर ये चुने हुए प्रतिनिधि, ये चुने हुए लोग मिलकर देश के लिए कानून बनाते हैं। आज विश्व के अधिकांश देशों में लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था है और दुनिया में बहुत सारे देश ऐसे हैं जहाँ पर वोट डाल करके सरकार बनाई जाती है, जैसे भारत, संयुक्त राज्य अमेरिका, फ्रांस, दक्षिण कोरिया, ऑस्ट्रेलिया, ब्राज़ील, जर्मनी, जापान आदि। हमारा देश भारत विश्व का सबसे बड़ा लोकतंत्र है। आगे देखिए, दादाजी ने अपनी बात आगे बढ़ाते हुए कहा कि भारत के पड़ोसी देश म्यांमार में सैनिक शासन है, यानी म्यांमार देश में सेना का शासन है, वहाँ पर कोई सरकार नहीं है, सारे नियम कानून जो है सेना ही बनाती है, जिसमें शासन सेना के द्वारा चलाया जाता है। pakistan में भी लंबे समय तक सैनिक शासन रहा है। कुछ देश ऐसे भी रहे हैं जहां शासन की सारी शक्तियां एक ही आदमी के पास होती थीं और जिनका प्रयोग वह अपनी इच्छा के अनुसार करते थे। वो अपनी मर्जी से ही देश को चलाते थे, ना तो किसी की सुनते थे और ना किसी की राय लेते थे। शासन की इस व्यवस्था को तानाशाही कहते हैं। जैसे जर्मनी में हिटलर का शासन हुआ करता था, इटली में मुसोलिनी व इराक में सद्दाम हुसैन का शासन। मान्या ने पूछा, दादाजी सरकार कैसे काम करती है? दादाजी ने जवाब दिया कि सामान्यतः सरकार के तीन अंग होते हैं, व्यवस्थापिका जो कानून बनाती है, कार्यपालिका जिसके द्वारा कानूनों को लागू किया जाता है तथा न्यायपालिका जिसमें कोर्ट आते हैं जो न्याय देने का काम करती है। सरकार अपने इन तीन अंगों की मदद से नागरिकों के हित के लिए सारे कार्य करती है। सरकार इन तीनों की मदद से ऐसे काम करती है जिनसे जनता की भलाई होती रहे। सरकार को शासन चलाने का अधिकार संविधान से मिलता है और सरकार ये सब काम जो करती है वो संविधान के अनुसार करती है। रोहन पूछ ही लेता है कि दादाजी ये संविधान क्या है? इस पर दादाजी ने बच्चों से ही प्रश्न किया कि क्या कोई भी खेल जैसे फुटबॉल, क्रिकेट या बैडमिंटन बिना नियमों के खेला जा सकता है?
दोनों बच्चों ने एक साथ जवाब दिया, नहीं, बिल्कुल नहीं। दादाजी मुस्कुराए और बोले कि ठीक इसी तरह शासन चलाने के लिए नियमों व कानूनों की आवश्यकता होती है। बच्चों, कोई भी देश चलाने के लिए कुछ नियम और कानूनों की ज़रूरत होती है। नियमों व कानूनों की इसी पुस्तक को संविधान कहते हैं और देश चलाने के लिए नियम और कानून जिस किताब में लिखे होते हैं उसको हम संविधान कहते हैं। हमारे देश का संविधान 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ था। इससे पहले हम पर अंग्रेज़ों का शासन था और हम उन्हीं के आदेश और नियमों को मानते थे। 26 जनवरी को प्रतिवर्ष हम गणतंत्र दिवस या रिपब्लिक डे के रूप में मनाते हैं। रौनक ने चहक कर कहा कि हाँ, इस दिन टीवी पर राजपथ से परेड का सीधा प्रसारण किया जाता है और हम सभी टीवी पर देखते हैं। दादाजी, इस परेड में विभिन्न राज्यों की रंग बिरंगी झांकियां भी निकाली जाती हैं, ये मान्या कहती है। फिर दादाजी बोलते हैं, बिल्कुल सही। दादाजी ने बताया कि भारत का संविधान विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान है। भारत का संविधान जो है वो एक किताब में लिखा हुआ है और यह दुनिया का सबसे बड़ा लिखा हुआ संविधान है। संविधान सभा के अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, जो बाद में देश के पहले राष्ट्रपति बने, और संविधान की प्रारूप समिति के अध्यक्ष डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे, जिन्हें संविधान का जनक कहा जाता है, क्योंकि संविधान बनाने में इन्होंने बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। भारत के संविधान में सभी नागरिकों को समान अधिकार प्राप्त हैं। बच्चों, हमारे देश भारत का संविधान यह कहता है कि हमारे देश में सभी नागरिकों को एक जैसे अधिकार दिए गए हैं। अधिकार देने के मामले में कोई भी भेदभाव नहीं किया गया है। अब यहाँ पर बच्चों कुछ जानकारी दी गई है भारत के राष्ट्रीय प्रतीकों के बारे में, जैसे राष्ट्रीय ध्वज है तिरंगा, राष्ट्रीय चिन्ह है अशोका का स्तंभ, उस पर अंकित सिंह, वो चार मुंह वाले शेर आपने देखे होंगे जिसमें तीन शेर दिखाई देते हैं और चौथा शेर पीछे होता है, वह हमारा राष्ट्रीय चिन्ह है। राष्ट्रीय गान है जन गण मन, राष्ट्रीय गीत है वंदे मातरम, हमारा राष्ट्रीय पुष्प या फूल है कमल, राष्ट्रीय पक्षी है मोर, राष्ट्रीय पशु है बाघ, राष्ट्रीय नदी है गंगा, राष्ट्रीय फल है आम, हमारा राष्ट्रीय खेल हॉकी है, राष्ट्रीय वृक्ष बरगद है और हमारा राष्ट्रीय जलीय जीव यानी वो जीव जो पानी में रहता है वह गंगा डॉल्फिन है। दादाजी ने कुर्सी से उठते हुए पूछा कि बच्चों बताओ, आज की बातें तुम्हें कैसी लगी? दोनों बच्चों ने एक स्वर में जवाब दिया, दादाजी मज़ा आ गया, इन बातों को हम अपने मित्रों को भी बताएंगे। बच्चों, यहाँ पर हमारा ये पाठ खत्म होता है और अब हम करते हैं इसके प्रश्नोत्तर।
प्रश्न एक है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। क, सरकार का क्या अर्थ है? इसका उत्तर है, सरकार एक ऐसी व्यवस्था है जिससे देश का शासन चलाया जाता है। प्रश्न ख देखिए, राजतंत्र किसे कहते हैं? उत्तर है, राजतंत्र में राजा शासन करते हैं और अपने कुछ खास लोगों की मदद से कानून बनाते हैं। राजा के बाद उसका बेटा राजा बनता है। कानून बनाने में अथवा उसे लागू करने में प्रजा की कोई भागीदारी नहीं होती है। ग, सरकार के विभिन्न अंगों के नाम लिखिए। उत्तर, सरकार के विभिन्न अंगों के नाम हैं व्यवस्थापिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका। इनके बारे में हम पाठ में पढ़ चुके हैं। घ, भारत का संविधान कब लागू हुआ? उत्तर है, भारत का संविधान 26 जनवरी सन 1950 को लागू हुआ था। न, किन्हीं तीन लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था वाले देशों के नाम लिखिए। ऐसे देश हैं भारत, जर्मनी और जापान। आते हैं रिक्त स्थानों को भरने पे। क, सऊदी अरब देश में राजतंत्र है। ख, भारत में लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था है। ग, कानून की पुस्तक को संविधान कहा जाता है। घ, संविधान सभा के अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। और न, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को भारतीय संविधान का जनक कहा जाता है। प्रश्न तीन में मिलान करना है। यहाँ पर देशों के नाम हैं और यहाँ पर शासन व्यवस्था। हमें देश को उसकी शासन व्यवस्था से मिलाना है। म्यांमार में है सैनिक शासन, ऑस्ट्रेलिया में है लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था और सऊदी अरब में है राजतंत्र। आगे कुछ करने के लिए क्रियाकलाप दिए गए हैं। भारत के राष्ट्रीय प्रतीकों का संग्रह करें। बच्चों, भारत के जो राष्ट्रीय प्रतीक हैं आप उनके फोटो वगैरह इकट्ठा कर सकते हैं। और गणतंत्र दिवस की परेड के बारे में एक लेख लिखें। यह विद्यार्थी स्वयं करेंगे। यहाँ पर हमारे प्रश्न उत्तर भी खत्म होते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करना ना भूलें।